Hello friends, this is Bhavna here, welcome to Let's Crack. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। जिनका सीटेट का एग्ज़ाम रह रहा है, जिनका रह रहा है अभी तैयारी कर रहे हैं तो करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए क्वेश्चंस की। मैंने काफ़ी क्लासेस कराई हुई हैं, हर एक सब्जेक्ट की रिकॉर्डेड है, सबकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप वहां जाके देख सकते हैं। बाकी जितना आपने पढ़ा है उसे रिवीजन करते रहिए। हम कर रहे हैं UPTET के क्वेश्चंस, जिनका सीटेट हो गया है वो UPTET पे ध्यान दें, क्योंकि UPTET भी आने ही वाला है, इसके फॉर्म आउट होने वाले हैं। तो जो UPTET देने जा रहे हैं देंगे, वो UPTET की सीरीज़ पे फोकस करें। तो हम बिल्कुल छोटे छोटे से 10-10 क्वेश्चन डेली कर रहे हैं, लेकिन आज क्वेश्चन का नंबर बढ़ा देंगे क्योंकि कुछ लोग बोल रहे थे कि क्वेश्चन कम रहते हैं। ज़्यादा क्वेश्चन मैं इसलिए नहीं करा रही क्योंकि जिनका सीटेट का पेपर अभी है उनका छूट रहा है, जितना भी हम UPTET का कर रहे हैं। तो जब सभी का सीटेट हो जाएगा फिर आराम से ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे और थ्योरी भी करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें Let's Crack को, और अगर आप बीएड या बीटीसी कर रहे हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें कॉलेज विद भावना को, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। ये कुछ सोशल मीडिया हैंडल है, ये तो आपको पता ही है। ये मेरा पर्सनल इंस्टाग्राम है जो मेरी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड है, ठीक है। ये फेसबुक हमारा है, लेकिन ये फेसबुक पेज है जहां आपको टीचिंग रिलेटेड अपडेट मिलेंगी। बाकी टेलीग्राम पे अगर आप नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ आपको जितना भी कंटेंट कराया जाता है उसकी पीडीएफ मिलती है। यूट्यूब हमारा अपना चैनल है ही। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, चलते हैं आगे। कहाँ से स्टार्ट करना है आज? यहाँ तक कर चुके थे हम, यहाँ तक हम कल कर चुके थे, आगे आज आज करते हैं। या तो क्वेश्चन नंबर 21 मान लीजिए, या फिर हम 1 से स्टार्टिंग करेंगे, ठीक है, क्योंकि 20 क्वेश्चन हमने कर लिए हैं इस सीरीज़ के। ये पूरी सीरीज़ बनाई हुई है मैंने। क्वेश्चन नंबर 1 बताइए, द कंडीशंस ऑफ लर्निंग, ये जो बुक है, ये बुक है, बुक का नाम है कंडीशन ऑफ लर्निंग, ये किसके द्वारा लिखी गई है बताओ भाई। द कंडीशंस ऑफ लर्निंग पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? बी एफ स्किनर के द्वारा, थॉर्नडाइक के द्वारा, या फिर आर एम गैगने के द्वारा, या फिर I P Pavlov के द्वारा। ये काफ़ी फेमस बुक है, बार बार पूछी जाती है, UPTET को काफ़ी पसंद है ये किताब, कई बार ये क्वेश्चन आ भी चुका है और बाकी टेट में भी पूछी जाती है, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखेंगे कि ये रॉबर्ट गैगने की बुक है। किसकी है? आर एम गैगने की, रॉबर्ट गैगने की बुक है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर 4 के साथ हम जाएंगे। ऑप्शन में गड़बड़ हो रही है, 1 2 यहाँ 3 आना चाहिए था, 4 आ रहा है, कोई बात नहीं। लेकिन रॉबर्ट गैगने की ये बुक है, इन्होंने लर्निंग हायरार्की पे बात की है, ठीक है, इन्होंने लर्निंग हायरार्की दी है।
ठीक है, वो भी पूछी जाती है, उसे हम पढ़ेंगे डिटेल में। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा करेक्ट है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू बताइए। ये क्वेश्चन तो आपको पता ही होगा, ये सी टेट भी पूछता है और UPTET भी पूछता है। Adolescence is the period of great stress, strain, storm and strike is the statement of. ये किसका स्टेटमेंट है कि किशोर अवस्था क्या है? महान तनाव, तनाव, तूफान और हड़ताल की अवधि है। तनाव और तूफान की जो अवस्था है ये किसने कहा है, ये वर्डिंग किसकी है? स्टेनली हॉल की है, या फिर क्रो एंड क्रो की है, या फिर जलसील्ड की है, या फिर सिम्पसन की है। देखो ये तो सभी नहीं पढ़ा होगा सी टेट में। अब जब से ऑनलाइन हुआ है पिछली बार से, तब से तो ये क्वेश्चन देखने को मिला नहीं है, लेकिन जो ऑफलाइन पेपर थे ना सी टेट के, ज़्यादातर ये क्वेश्चन पूछा ही जाता था कि क्या है किशोर अवस्था, तनाव और तूफान की अवस्था है, ऐसा स्टेनली हॉल कहते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही है, स्टेनली हॉल। ठीक है भाई, आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री बताइए। बताओ भाई, माइक्रो टीचिंग तो सभी ने की हो, की होगी बीएड फर्स्ट ईयर में, है ना, तो वो कितने मिनट की होती है ये बताना है बस। Total time taken in Indian model of micro teaching is, micro teaching के इंडियन मॉडल के लगने वाला कुल समय है चालीस मिनट, छत्तीस मिनट, तीस मिनट या फिर पैंतालीस मिनट। देखो सभी ने माइक्रो टीचिंग की है, जिसने थोड़ा सा कॉलेज रेगुलर किया होगा, जिसने रेगुलर नहीं किया है उसने नहीं की होगी, लेकिन लेसन प्लान तो बनाए होंगे, उसमें स्टार्टिंग में लिखा होता है कि थर्टी सिक्स मिनट की होती है माइक्रो टीचिंग। कितने मिनट की? छत्तीस मिनट की। ठीक है, कैसे? पहले प्लानिंग करता है, छः छः मिनट पढ़ाना स्टूडेंट्स को, एक छोटे से ग्रुप को पढ़ाया जाता है, फिर पढ़ाया जो है उसका फीडबैक लेना छः मिनट तक, फिर दोबारा से रीप्लान करना कि बच्चों को अगर समझ नहीं आ रहा है, अच्छे से पढ़ा नहीं पा रहे हैं, तो दोबारा से प्लानिंग करना बारह मिनट, फिर दोबारा से पढ़ाना छः मिनट, फिर दोबारा से फीडबैक लेना छः मिनट। तो ये साइकिल ऐसे ही गोज ऑन चलती रहती है। ठीक है, तो ये टोटल मिला के थर्टी सिक्स मिनट हो जाती है इसकी। ठीक है, तो पूरा टाइम पीरियड है छत्तीस मिनट का। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। और माइक्रो टीचिंग दी किसने? ए ड्वाइट एलन ने दी है। ठीक है, ए डब्ल्यू एल एन लिख देते हैं हम। ठीक है, तो ये भी पूछ लेता है। क्वेश्चन नंबर फोर बताइए, ये डेफिनेशन है, ये भी तीन बार रिपीट हो चुकी है UPTET में। Plateaus of learning are a characteristic feature of the learning process indicating a period where no improvement in performance is made. Who said this? यानी सीखने के पठार, सीखने की प्रक्रिया एक विशेषता है जो एक ऐसी अवधि का संकेत देता है जहां प्रदर्शन में कोई सुधार नहीं है। यह किसने कहा है बताओ भाई? प्लेट्यू लर्निंग की बात किसने की है? हॉलिंगवर्थ ने, गेट्स एवं अन्य ने, स्किनर ने या फिर रोस ने। बताओ किसने दी है डेफिनेशन। अगर पता हो तो बता दीजिए, नहीं पता हो तो कोई बात नहीं, तुक्का मार दो, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग है नहीं तो वहाँ भी ऐसे ही कर देना, नहीं ऐसे नहीं करना है हम, है ना। क्या करेंगे, डेफिनेशन का एक पूरा कलेक्शन करके पढ़ लेंगे। जितनी भी डेफिनेशन अब तक आई हुई है सी टेट में, उत्तराखंड टेट भी ऐसा ही होता है, एच टेट में जो आई हुई है सारी मैं एक साथ करा दूंगी आपको, ठीक है। तो परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है। तो डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ये रोस ने दिया है, ठीक है, बार बार पूछी जाती है। क्वेश्चन नंबर फाइव बताइए, learning is any change in behaviour resulting from behaviour who said it. व्यवहार से उत्पन्न व्यवहार में परिवर्तन ही अधिगम है, यह किसने कहा है? बताओ। गिलफोर्ड ने, वुडवर्थ ने, क्रो एंड क्रो ने या फिर स्किनर ने? गिलफोर्ड, वुडवर्थ, को, को और को नहीं है, क्रो एंड क्रो है, ठीक है, क्रो एंड क्रो है ये, या फिर स्किनर। तो ये डेफिनेशन किसने दी है? गिलफोर्ड ने, ठीक है। तो ए ऑप्शन के साथ हम जाएंगे, फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही है। तो इस तरह की डेफिनेशन भी देखने को मिलती है, एक ही पेपर के अंदर ये दो डेफिनेशन दी गई थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स बताइए, the first step of problem solving is, समस्या समाधान का पहला चरण क्या है? ये क्वेश्चन तो सी टेट में भी आता है कि पहला चरण क्या है प्रॉब्लम सॉल्विंग का, मैथ में भी पूछा जाता है और सीडीपी में भी बहुत बार पूछ लेता है। आइडेंटिफाइंग ऑफ प्रॉब्लम की प्रॉब्लम समस्या की पहचान करना कि समस्या है किस तरह की, या फिर डाटा कलेक्ट करना, डेटा संग्रह करना, या फिर फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस, परिकल्पना का निरूपण करना, या फिर टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस यानी परिकल्पना का परीक्षण करना। तो बताइए कौन सा ऑप्शन होगा? भाई कोई भी समस्या है तो पहले हम समस्या देखेंगे ना कि समस्या है क्या एक्चुअल में, है ना, तो उसे आइडेंटिफाई करेंगे कि प्रॉब्लम है क्या, फिर उसके बाद सॉल्यूशन पे जाएंगे, है ना, फिर अल्टरनेटिव सॉल्यूशन ढूंढेंगे, फिर इवैल्यूएशन पे जाएंगे, फिर लास्ट में दोबारा से सॉल्यूशन देखेंगे। तो ये क्या है, आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम, यानी पहले हम समस्या की पहचान करेंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर सेवन बताइए, learning of children will be most effective when, बच्चों के बच्चों की सीख सबसे अधिक प्रभावित तब होगी जब, कब होगी बच्चों की सीख? Development of cognitive, affective and psychomotor domain of children will take place, यानी बच्चों के संज्ञानात्मक, प्रभावी और साइकोमोटर डोमेन का विकास होगा, यानी तीनों एस्पेक्ट का विकास होगा, तीनों एस्पेक्ट का डेवलपमेंट होगा। कॉग्निटिव यानी हमारे ब्रेन से रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है। अफेक्टिव होता है हमारे इमोशंस, जितने भी हमारे संवेग हैं, हंसना, रोना, दुखी होना, डरना। साइकोमोटर यानी जो हम करके सीखते हैं, हमारे डूइंग एस्पेक्ट जो हम अपने हाथों से करते हैं, ठीक है। तो जब तीनों का विकास होगा तब लर्निंग अच्छी होगी। या फिर emphasis will be only on reading, writing and mathematical skill, यानी किस पे जोर दिया जाए, पढ़ने पे, लिखने पे और मैथ मैथ पे, तब होगी अच्छी लर्निंग। या फिर Teacher will lead the learning process and keep the children passive, यानी शिक्षक सीखने की प्रक्रिया का नेतृत्व करेंगे और बच्चों को निष्क्रिय रखेंगे कि भैया बच्चे पैसिव रहेंगे तो फिर कैसे लर्निंग होगी जब बच्चे ही पैसिव रहेंगे तो। या फिर teaching system will be autocratic, यानी शिक्षण व्यवस्था कैसी हो, निरंकुश हो, यानी टीचर के अकॉर्डिंग हो, ऑथोरिटेटिव हो, जैसा टीचर कहेगा वैसे ही हो, हैं। तो बताइए कौन सा ऑप्शन ठीक होगा। भाई लर्निंग तभी तो अच्छी होगी जब सारे संवेग हमारे अच्छे होंगे, हमारे सारे एस्पेक्ट अच्छे होंगे, कॉग्निटिव भी, साइकोमोटर भी, अफेक्टिव भी, यानी हम ब्रेन से भी हमारा अच्छा होगा सारा डेवलपमेंट, हमारे इमोशंस भी अच्छे होंगे और हम क्या है डूइंग एस्पेक्ट भी हमारा अच्छा होगा, यानी हम करके भी सीखेंगे चीज़ों को। तो तीनों चीज़ें जब मिलेंगी तो विकास अच्छे से होगा, सीख अच्छे से होगी, सीखेंगे अच्छे से। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट बताइए, बताओ भाई, which one is not included in Thorndike's primary laws of learning from the following. निम्नलिखित में से सीखने के थॉर्नडाइक के प्राथमिक नियमों में से कौन सा शामिल नहीं है। भाई तीन नियम दिए इन्होंने, प्राइमरी, बाकी दिए हैं सेकेंडरी। तो प्राइमरी इनमें से तीन है, कौन सा एक नहीं है बताइए। लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग, किस साहचर्य स्थानांतरण का नियम, या फिर लॉ ऑफ एक्सरसाइज, व्यायाम, व्यायाम नहीं है ये, एक्सरसाइज यानी रिपीटेशन का नियम, लॉ ऑफ इफेक्ट यानी प्रभाव का नियम, लॉ ऑफ रेडीनेस यानी तत्परता का नियम। तो बताइए कौन सा ऑप्शन ठीक होगा, बताओ भाई। भाई तीन नियम इन्होंने दिए हैं, law of readiness, law of effect, law of exercise. लेकिन लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग क्या है, ये सेकेंडरी है, ये क्या है, सेकेंडरी लॉ है, ठीक है। तो फर्स्ट ही ऑप्शन हमारा सही है, यानी गलत पूछा है, नॉट पूछा है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन के साथ हम जाएंगे। Question number nine, conditioned response theory lays emphasis on conditioning of. वातानुकूलित प्रतिक्रिया सिद्धांत की कंडीशनिंग पर जोर देता है। देखो पहले तो ये बात है कि कंडीशनिंग रेस्पॉन्स थ्योरी किसने दी है, तो ये दी है इवान पावलोव ने। किसने दी है? पावलोव ने दी है, ठीक है। इसे क्या बोलते हैं? क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी भी बोलते हैं, क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी भी बोलते हैं, ठीक है, या फिर फादर ऑफ कंडीशनिंग पावलोव को बोलते हैं। तो ये किस पे एम्फेसिस दिया है, किस पे जोर दिया है इन्होंने? रीजनिंग पे, ये तर्क पे, या फिर बिहेवियर पे, या फिर थिंकिंग पे, या फिर मोटिवेशन पे। देखो इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था कुत्ते पे, तो इन्होंने क्या है, बिहेवियर पे जोर दिया है। किस पे? बिहेवियर पे, यानी कुत्ते का बिहेवियर देखा है इन्होंने कि अगर उसके सामने खाना आएगा तो उसकी लार निकलेगी नहीं निकलेगी, किस तरह का कंडीशनिंग देगा, किस तरह से स्टिमुलस करेगा वो। तो सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है, यानी व्यवहार, व्यवहार पे इन्होंने जोर दिया है, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा सही है, यानी सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टेन बताइए, The other name of operant conditioning is, यानी क्रिया प्रसूत अनुबंधन का दूसरा नाम है, क्या है? कॉन्टिग्यूअस कंडीशनिंग, इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग या फिर क्लासिकल कंडीशनिंग या फिर ट्रेस कंडीशनिंग। तो बताइए कौन सा ऑप्शन ठीक होगा, बताओ भाई। दो ऑप्शन हो सकते हैं, सेकंड और थर्ड में से एक हो सकता है, ना तो ये होगा ना ही ये होगा। तो ऑपरेंट कंडीशनिंग का दूसरा नाम क्या है? Instrumental conditioning. देखो इसी तरह के क्वेश्चन पूछता है, ज़्यादा डिटेल में ज़्यादा डीप में नहीं पूछता है। इसी तरह के क्वेश्चन पूछता है कि इस थ्योरी का क्या नाम है या फिर ये थ्योरी किसने दी है। तो सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है कि ऑपरेंट कंडीशनिंग क्या है, इसका दूसरा नाम है इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग। ठीक है, क्या है? इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग, यानी क्या वाद्य कंडीशनिंग। हिंदी में देखिए क्या है भाई, हिंदी का मुझे डाउट ही रहता है हमेशा। ठीक है, तो सेकंड ऑप्शन हमारा सही है, क्योंकि गूगल ट्रांसलेशन होता है तो गड़बड़ हो जाती है। मैं क्या, ये पेपर वाले भी कर देते हैं गड़बड़ ट्रांसलेशन में। Which of the following is not a characteristic of learning, बताओ क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से कौन सी सीखने की विशेषता नहीं है? बताओ कौन सी एक नहीं है, कौन सी एक विशेषता लर्निंग की नहीं है? लर्निंग इज डायरेक्टली ऑब्जर्व, कि सीखना प्रत्यक्ष रूप से देखा जा सकता है, या फिर learning is a relatively permanent change in behaviour, ये तो सबसे फेमस डेफिनेशन है लर्निंग की। क्या है? सीखना व्यवहार में एक अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन है, यानी जो हम सीखते हैं ये मानो कि हमारे बिहेवियर में वो चीज़ ऐड हो जाती है, ठीक है, यानी परमानेंट हो जाती है। Learning is a growth of organism, भाई हम सीखते हैं तो हमारी ग्रोथ भी होती है। सीखना जीव का विकास है, ग्रोथ वो वाली ग्रोथ नहीं, यानी ग्रोथ जैसे कि काम चल रहा है, ग्रोथ हो रही है, ठीक है। Learning is a goal directed process, यानी सीखना एक लक्ष्य निर्देशित प्रक्रिया है। तो बताइए कौन सा एक नहीं है, नोट पूछा है, कौन सी एक विशेषता नहीं है भाई, क्या है? ये भी ठीक है कि learning is relatively permanent change in behaviour, ये तो परमानेंट डेफिनेशन है लर्निंग की, ठीक है। Learning is a growth of organism, learning is a goal directed process, तो ये सारे ऑप्शन ठीक हैं, लेकिन फर्स्ट ऑप्शन हमारा गलत है, यानी गलत है तो यही ठीक है कि लर्निंग इज डायरेक्टली ऑब्जर्व्ड। भाई हम डायरेक्टली कैसे देख सकते हैं, मैंने क्या सीखा, आप मेरे मुंह देख के पहचान लेंगे क्या? नहीं पहचान सकते ना, या तो मेरे बिहेवियर से पहचानेंगे या फिर मेरी ग्रोथ से पहचानेंगे कि क्या मेरा स्टैंडर्ड है, मैंने क्या किया है, मैंने कौन सी डिग्रियाँ ली हैं, मैंने क्या सीखा है, पास हुई हूँ, फेल हुई हूँ, तो ये चीज़ें तो देखेंगे, इससे तो पता चलेगा कि कितनी लर्निंग हुई है, ठीक है। डायरेक्टली ऑब्जर्व मेरे फेस को देख के तो कर नहीं सकते कि किसी बच्चे पे पढ़ना कुछ ना आता, उसको चश्मे लगे हों, देख के लगेगा कि हाँ भाई बहुत पढ़ा लिखा है, है ना, तो ऐसे थोड़ी ना लर्निंग होगी। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही है। ऐसे ही होता है ना कि जिन लोगों को चश्मे लगे होते हैं देख के ऐसे लगता है कि भाई हाँ कितने टैलेंटेड होंगे, है ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ये तो मजाक की बात थी, चलिएगा।
ट्वेल्व क्वेश्चन बताइएगा, from where to start in order to learn any new language. कोई भी नई भाषा सीखने के लिए कहाँ से शुरू करें? भाई कुछ भी हम नया सीख रहे हैं तो कैसे सीखेंगे? चलो छोटा बच्चा ही सीखता है तो कैसे सीखता है? फर्स्ट ऑप्शन है association between letter and words, यानी शब्द और अक्षरों के बीच में संबंध देखेगा, या फिर डायरेक्ट सेंटेंस का फॉर्मेशन करेगा, या फिर डायरेक्ट वर्ड का फॉर्मेशन करेगा, या फिर नन ऑफ द अबोव। तो बताइए कौन सा ऑप्शन ठीक होगा? भाई कोई भी नई भाषा हम सीख रहे हैं तो हम क्या देखेंगे? शब्दों और अक्षरों के बीच में संबंध देखेंगे, है ना। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट है। भाई पहले जब बच्चा नई भाषा सीखता है तो पहले वो अक्षर ही तो बनाता है, अक्षरों को देखता है, फिर अक्षरों से शब्दों पे जाता है, फिर शब्दों से सेंटेंस पे जाता है, फिर सेंटेंस से पैराग्राफ पे जाता है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन बताइए, which type of students is are included in inclusive class. समावेशी कक्षा में किस प्रकार के छात्र शामिल हैं? बताओ किस तरह के बच्चे शामिल हैं? ओनली स्पेसिफिक स्टूडेंट के केवल विशिष्ट ही बच्चे रहेंगे, प्रभावशाली बच्चे रहेंगे जो बिल्कुल गिफ्टेड हैं, हैं, या फिर जिन्हें कुछ दिक्कत है जो स्पेसिफिक हैं, या फिर जनरल और स्पेसिफिक यानी नॉर्मल बच्चे भी और क्या हैं गिफ्टेड भी, या फिर मतलब जिनमें कुछ दिक्कत है, या फिर ओनली जनरल स्टूडेंट की केवल सामान्य ही बच्चे रहेंगे, या फिर मल्टी लिंग्विस्टिक एंड गिफ्टेड यानी जो बहुभाषी हैं जिन्हें ज़्यादा भाषा आती है और गिफ्टेड बच्चे, भाई ये बाकी कहाँ जाएंगे, है ना। तो ये तो गलत ऑप्शन हुआ। ना ही खाली जनरल हो सकता है, ना ही खाली स्पेसिफिक हो सकता है। जनरल और स्पेसिफिक के अंदर सारे बच्चे आ जाएंगे। भाई स्पेसिफिक के अंदर किसे किसी को दिक्कत है या तो भी वो भी आ जाएगा, क्या है गिफ्टेड है वो भी आ जाएगा, नॉर्मल वो जनरल के अंदर आ जाएगा। तो सारी तरह के बच्चे क्या है जनरल और स्पेसिफिक के अंदर आ जाएंगे, यानी सामान्य और विशिष्ट बालक या फिर छात्र, ठीक है। तो सेकेंड ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। आगे चलें, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बताइए। Question number fourteen, from the following which term defines the mathematics related learning disability. बताओ मैथ से रिलेटेड कौन सी डिसेबिलिटी है? ये तो सभी ने पढ़ी हुई है, है ना, ये तो याद होगी, अभी सीटेट का ताज़ा ताज़ा पेपर दिया है तुमने। क्या है? डिस्टोपिया, डिसलेक्सिया या फिर डिसकैलकुलिया या फिर नन ऑफ दीज। देखो फर्स्ट और फोर्थ ऑप्शन तो हमारा इजीली कट हो गया। और डिसलेक्सिया क्या होता है? रीडिंग डिसऑर्डर होता है। क्या होता है? रीडिंग डिसऑर्डर होता है, जब बच्चे को पढ़ने संबंधित विकार हो, ठीक है। तो मैथ से रिलेटेड कौन सा विकार होता है? डिसकैलकुलिया, यानी बच्चे से मैथ कैलकुलेशन नहीं हो पाती, यानी थर्ड ऑप्शन के साथ हम जाएंगे, थर्ड ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन बताइए, बताओ बताओ जल्दी बताओ। Question number fifteen, successful inclusion needs यानी सफल समावेशन की जरूरत है, किसे है? लैक ऑफ कैपेसिटी बिल्डिंग यानी सफल समावेशन कब होगा भाई? जब सभी तरह के बच्चों को एक्सेप्ट किया जाएगा, क्लास में सम्मान दिया जाएगा, जो जिस तरह का बच्चा है उसे उसी तरह से टैकल किया जाएगा। भाई किसी बच्चे को देखने में दिक्कत हो तो उसे टैक्टाइल मटेरियल दिया जाएगा, सुनने में दिक्कत है तो उसे उसी तरह का प्रावधान दिया जाएगा, चलने में दिक्कत है तो स्कूल में रैंप लगवाई जाएंगी, तो तभी तो होता है सक्सेसफुल इंक्लूजन, है ना। या फिर खाली बिल्डिंग बना दें, क्षमता निर्माण का अभाव यानी बिल्डिंग ना हो तो सफल समावेशन नहीं होगा। नो इन्वॉल्वमेंट ऑफ पेरेंट्स की पेरेंट्स को इन्वॉल्व ना करें, इसकी ज़रूरत है क्या? या फिर सेग्रीगेशन करें यानी अलगाव करें, या फिर सेंसिटाइजेशन करें यानी संवेदीकरण। सेंसिटाइजेशन एक की एलिमेंट है यानी जिसका मतलब होता है कि दूसरों को एक्सेप्ट करना, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन के साथ ही हम जाएंगे, बाकी सारे क्या हैं, गलत ऑप्शन है। भाई सक्सेसफुल इंक्लूजन में किस चीज़ की ज़रूरत है? लैक ऑफ कैपेसिटी बिल्डिंग, गलत बात है ये, बिल्डिंग की तो ज़रूरत है, किसी बच्चे को अगर चलने में दिक्कत है तो उसके लिए रैंप लगवाई जाए बिल्डिंग में, तो ये भी गलत है। पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट भी होना चाहिए भाई, पेरेंट्स को, पेरेंट्स हो, कम्युनिटी हो, सभी का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। सेग्रीगेशन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, तो ये भी गलत है। तो तीनों ऑप्शन तो हमारे वैसे ही कट गए, तो ऑप्शन तो हमारा होना ही है, तो फोर्थ ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। तो बताइए इतने क्वेश्चन रखूं या आगे भी कराऊं? भाई मैं कम क्वेश्चन इसलिए कर रही हूँ क्योंकि अभी आ, कुछ ही बच्चों का सीटेट हुआ है, कुछ का रह रहा है, तो जिनका रह रहा है उनका छूट जाएगा फिर, तो उन्हें टेंशन होती है कि अभी मत कराओ, अभी हमारा छूट जाएगा, तो इसलिए कम कम करा रही हूँ। अभी सभी का पेपर हो जाएगा फिर अच्छे से करेंगे। मेरे से तो तुम पचास क्वेश्चन करा लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है बस, लेकिन तुम अटेंटिव रहने चाहिए, है ना। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करो, जो लोग देखते हैं एटलीस्ट वो तो लाइक करें, ठीक है। और भाई शेयर तो तुम कर सकते हो, जो लोग बीएड में है, बीटीसी में है, फर्स्ट ईयर में है, सेकंड ईयर में है, तो अपने ग्रुप्स में शेयर किया करो, सभी को बताया करो, ठीक है। तो इतना सपोर्ट काफ़ी है, सभी लोग सपोर्ट करें, आपका सपोर्ट मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाएं, अगर पुराने हैं सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कर दें, और सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए।